असलाम अलेकुम डियर स्टूटेंट इस इस मोहमद नवीद जाफर जी स्टूटेंट्स हम बात कर रहे हैं एक्सराइज नमर 3.8 के उपर और अब हम इसके नमर 19 से 21 की दरफ चलते हैं यह थोड़े वो पर्टिक्लर स्लुशन इसका मैंने पहले लेक्चर में जिकर किया था उ जैनल स्लुशन आफ दिस एक्विजन और अलस फाइंड पर्टिक्लर स्लुशन आप इस इंडिस तो पहले आपके पास जो क्वेस्ट नमबर 19 है उसमें गिवन क्या है गिवन डैट आप जो कि वन है वो लिखें आप डिवाइब डिएक्स डिवाइब डिएक्स माइनस एक् स्वाइब करते हैं वही तरीका आपको बता दिया है यहां से डिवाइब डिएएक्स और एकवर्ट हैज स्कुर्वर इसको इदर ले आएं, यहां से dy is equal to x common, तो 1 प्लस y square और साथ dx, यह उदर multiply भी कर दिया और उदर से x common भी ले लिया, तो यह आगया 1 over 1 plus y square dy, और इदर आजएगा x dx, तो अब integrate कर दें, integrating, तो आप देखें, आपके पास क्या result बनते हैं, यह आजएगा 1 over 1 plus y square dy, और यह आजएगा हमारे पास x dx, ठीक हो गया, जी, 1 over 1 plus y square, तो यह आजएगा 10 inverse y, यह derivative बाउस का, x plus c, यह आगया, तो यह हमारे situation बन रही है, 1 over 1 plus y square, और x, sorry, x square by 2, क्योंकि x की जो integration है, वो x square हो जाएगी, यह तो हमारे पास आगया, इसका general solution, यहां मैं आगे लिक रहा हूँ, that is, general solution, अब आपने इसका particular solution भी बताना है, तो particular solution के लिए उसने, जो conditions दीए है, वो कहता है, given that, कि आपका, जो x है, वो 0, और y, जो है, वो 1 है, ठीक हो गया, so x 0 और y 1 पर try करते हैं, क्या situation बनती है, 10 inverse 1 is equal to 0 by 2 plus c, 10 inverse 1 होता है, pi by 4, और यह आगया c, so आपने देखा कि c की particular value आगी, इसको उपर put कर दें, put in general solution, put in general solution, तो यह आपके पास students आजएगा, 10 inverse y is equal to x square by 2 plus pi by 4, तो अब आपका यह particular solution बन गया, इस तरह से आप general से particular में move करते हैं, so now, it's the turn of question number 20, question 20 को देखते हैं, कि इसमें क्या कहता है, और फिर से आगे move करेंगे, question number 20, question number 20 के अंदर बचो यह बात होरी है, solve the differential equation, same ऐसा ही सवाल है, dx by dt is equals to 2s, 2s, और फिर इसका वोई particular solution बगएरा सारा आपने find करना है, तो पहले तो इसको solve करते हैं, यह ds by dt होगा शायद, नहीं, dx by dt is equals to 2x, 2x, sorry, dx by dt is equals to 2x, given that x is equals to 4 and t is equals to 0, so, यह आजाएगा पहले dx is equals to 2x dt, यह आजाएगा 1 over x dx is equals to, यहाँ पर आजाएगा हमारे पास 2 dt, लोग चो, यह आगया 1 over x dx और यहाँ आजाएगा 2 dt, 1 over x जो है वो log x, इदर आजाएगा 2t और प्लस log आप c करने साथ, let's add, तो अब यह log x और इस साइड पर 2t log e साथ मतारफ करवा देते हैं, log c, so log x log e raise to power 2t, यह इसकी power में ले गए और log c, so बच्चों, यह situation कुछ यह बन गई, log x is equal to c e raise to power 2t, log में, तो x हमारे पास आगया c e raise to power 2t, यह तो था general solution, अब हमने इसके particular solution की दिशाना है, values दी हुए हैं, कि t आपका जब 4 0 हो, तो x आपका 4 होगा, so that 4 c e raise to power 2 times 0, तो यह आज़ेगा 4 c और यह आज़ेगा 1, so c is equal to 4, so यह value इसमें put करें, put in 1, put in 1, तो यह आपके पास आज़ेगा x 4 e raise to power 2t, that is your required solution, okay students, इस lecture के आखरी question, question number 21 की तरफ मूव करते हैं, same ऐसा सवाल है, वो भी आप इसी अंदाज से solve कर सकते हैं, लेकिन question मैं आपके सामने कर देता हूँ एक दफ़ा, ds by dt, ds by dt plus 2st is equal to 0, question number 21, जी बचो, आपने क्या करना है, ds by dt is equal to minus 2st, ds is equal to minus 2st dt, यहाग्या t को इदर ले आएं, सारी, s को इस साइट पर आप ले आएं, ds by dt plus 2st, ds को इदर ले आएं, 1 over s, ds is equal to minus 2t dt, यहाग्या, अब आप इसकी integration कर दे, तो यहाजाएगा, 1 over s, ds is equal to minus 2t, और इसकी integration dt, यह बच्चो आजाएगा, मेरे पास, log s is equal to minus, log s is equal to minus, यह 2t, तो यहाजाएगा, 2 time t square by 2, और प्लस log constant of integration, यहाग्या, log s is equal to minus t square, log e, is equal to plus log c, यह बन गया, उसके बाद हम इसको लिखेंगे, log s is equal to, log e raised to minus t square, प्लस log c, log s is equal to log c raised to minus t square, यह बन गया, लो जी, अब हमने log से log किया, cancel, c e raised to minus t square, हमारे पास result बना, अब इस result में हम finally यह values पुट करते हैं, जो given है, कि आपका t 0 होगा, तो s, जो है, वो 4 e हो जाएगा, तो 4 e is equal to, c e raised to minus t square, yes is equal to 4 e raised to power 1 minus t square, that is your required solution, so, उमीद है, आपको यह लेक्चर समझ आया होगा, फिर भी किसी किसम को को सवाल हो, तो जरूर पूछिएगा, जिन्दिगी रिएट इन्शालला, तो फिर इसी प्रोग्रम इसी चैनल पर दोबार मुलकात हो, कितब तक लेजादी जाला हाफिज, असलाम आलेकम,